Hello friends, कैसे हैं आप लोग? आसा करते हैं आप बहुत ही अच्छी होंगे, स्वस्त होंगे और बिंदास होंगे इस वीडियो में मैं आपको अंचपनियोर और अंचपनियोर सिपके बीच के डिफरेंसे को बताऊंगी जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि अंचपनियोर इस परसन होते हैं वो आप बिजनस को स्टार्ट करते हैं तो रिस्क को तो बियर करते ही हैं और उसमें वह जो प्रॉफिट होती है उनका भी वो क्या करते हैं यूज करते हैं प्रॉफिट को भी गें करते हैं reward को enjoy करते हैं okay so क्योंकि हम जानते हैं इतना risk high होगा profit भी उतना ही होगा और generally general person इसे risk को देखकर पीछे चले जाते हैं but अंचापनियोर ऐसा नहीं करते हैं क्योंकि जब वो start करते हैं तो उसको start करने में वो risk को भी identify करते हैं प्लस profit को भी identify करते हैं and then वो business को start करते हैं then वो कुछ नया करते हैं okay आप facebook यूज करते हो आप whatsapp messenger यूज करते हो आप यह जो android phone यूज करते हो online swapping करते हो क्या यह पहले था नहीं था इसी opportunity उसको entrepreneur ने ग्राप किया and then यह हमें provide कराया आप जो facebook application यूज कर रहे हो हम यूज करते हैं आप यूज करते हर एक वैक्ती यूज करता है इसका हम लोग यूज कर रहे हैं यह अंचपनियोर के द्वारा दिया गया है facebook जो मार्त जूकर बक्स के द्वारा दिया गया है alphabet के जो CEO है सुंदर पेचाई गूगल के जो CEO है सुंदर पेचाई यह क्या है अंचपनियोर है आप बिल्गेट के बारे में जानते हों जी होने Microsoft software हम लोगों को दिया उन्होंने Microsoft software डेवलप किया और आज 90% computer में Microsoft software यूज किया जा रहा है तो बिल्गेट क्या है अंचपनियोर है तो अंचपनियोर बनना is not an easy task आपको अंचपनियोर बनने के लिए आपको चैलेंज़ को एक opportunities को रूप में देखना होगा क्योंकि अंचपनियोर चैलेंज़ को opportunities में convert करते हैं और जो normal ordinary person होते है वो चैलेंज़ को देखके पीछे पार कर लेते हैं तो यू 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 अंचपनियोर बट मैंने बताया कि आप रिस्क को बियर करने की चमता को develop करो और कुछ भी start करो तो आप दोनों देखो रिस्क को भी देखो profit को देखो ज्यादा कर रिस्क होगा तो डरो मत कि जब रिस्क हाई होती है तो profit भी हाई होती है अगर Mark Zuckerberg सुंदर पेच्छाई या बहुत सारे ऐसे अंचपनियोर अगर उन्होंने रिस्क को देकर पैर पिशे किया रहता तो आज हम उनके दोरा जो किया गया जो application use हम लोग कर रहे हैं उनके दोरा जो किया गया काम उसका ह कर पाते हैं कि तो entrepreneur एक person होते हैं entrepreneurship is a process is a process. कि जब हम कुछ नया start करते हैं मालीजिए कि आप कुछ नया start करना चाहते हैं बाहिए कि आप कोई business start करना चाहते हैं तो उस business को start करने के लिए process नहीं हो सकता हम सोच लिए और बिस्नस स्थैंब टोलि ऐसा कुछ नहीं होता है 16 स्थैंबफ होगिन क्रुछ कें warriors के लिए करानी के लिए tys अर्वी ग्सटैंबी इसन्ग प्रॉसेर मोघ होती है यहार में प्रॉसेसे हम जब menor झानी को सब्सक्राइब कष्टरें के लिए कि लैंड चाहिए है, सबसे पहले तो लैंड चाहिए, मनी चाहिए, कैपिटल चाहिए, लेबर चाहिए, यह क्या है, एक प्रोसेस है, उस material का अच्छे तरीके से allocation होना चाहिए, acquisition होना चाहिए material का, कोस्त अगर हम कम रखेंगे तभी तो हम output दे सकते हैं, अगर मेरा cost ही मेरा input जादा हो operating cost जादा हो जाएगा तो क्या profit earn कर सकते हैं यह सब चीज देखना पड़ता है and that is entrepreneurship entrepreneurship is a process entrepreneur is a person entrepreneur is an innovator entrepreneurship is an innovation entrepreneur is a creator entrepreneurship is a creation entrepreneur is a visualizer entrepreneurship is a vision okay entrepreneur is an imitator entrepreneur is an imitation okay so entrepreneur is an imitator entrepreneur is a person entrepreneur is a process and enterprise is an outcome entrepreneur ideas ability को रखते है and उसके लिए process करते है and then enterprise stimulus होता okay जैसे आप computer में देखते हो input डालो processing होता है output मिलता है same thing happen in business okay आप entrepreneur आइडियास जैन्वेट करते है नए बिजनस को established करने के लिए initiator का काम करते है okay innovator का काम करते है and entrepreneur से लिक प्रोसेस है जिसमें हम बिजनस को establish करते है and enterprise एक outcome है so आप confused मत होईएगा और आसा करते हैं इस वीडियो के बाद आपके पास कोई confusion नहीं होगा related to entrepreneur and entrepreneurship okay so I hope अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब and like my video okay